हेलो प्यारे बच्चों, आज हम mole concept के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा क्वेश्चन ही पूछे गए हैं नीट एग्जाम और बड़े बड़े एग्जाम वगैरह में। बिल्कुल बेसिक से सीखेंगे mole concept के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखो mole concept के क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में मोलों की संख्या ज्ञात कीजिए। 9 ग्राम एच टू में बताना है कितने मोल होंगे और 132 ग्राम सी ओ टू में बताना है कितने मोल होंगे। तो मोलों की संख्या निकालने के लिए सूत्र होता है बेटा, सूत्र देखो क्या होता है मोलों की संख्या का, ठीक है। मोलों की संख्या, मोलों की संख्या बराबर पदार्थ का भार जो भी दिया हो और उसका अणुभार, ठीक है। अणुभार बेटा ये अणु दिए हुए हैं तो अणुभार कहेंगे। अगर परमाणु दिया होता, ठीक है, अथवा, अथवा परमाणु भार, अगर बेटा मान लीजिए परमाणु दिया होता तो आप परमाणु भार लगाते, ठीक है। अच्छा बात ये आती है सर ये बताइए, चलो मैं अभी इसको मिटा देता हूँ, अणुभार ही रहने दो क्योंकि अणु की बात कर रहे हैं अभी हम। आपके मन में बात आती है सर ये बताइए कि भार तो चलो दिया है 9 ग्राम है, ठीक है, लेकिन अणुभार कैसे निकालें? तो अणुभार निकालने के लिए मैं आपको तरीका बताता हूँ। देखो जैसे मैं आपको साइड से निकाल के बताता हूँ, ठीक है। जैसे कि एच टू ओ का अणुभार देखो कैसे निकालेंगे बेटा, एच टू ओ का अणुभार। तो देखो वैसे भार जो होते हैं क्वेश्चन के ब्रैकेट में दे रखे होते हैं, ऐसे दिया हुआ होता है H equal to one, O equal to सोलह, ठीक है, और C equal to बारह, ऐसे दिया हुआ रहता है ब्रैकेट में भार, ठीक है। और वैसे सवाल को करते करते याद भी हो जाते हैं किसका भार कितना होता है। तो ये परमाणुओं के भार दे रखे हैं और इसका हमें अणुभार निकालना है। तो अणुभार निकालने के लिए हम क्या काम करेंगे, तो बेटा दो एच है यहाँ पर, कितने एच हैं, दो, तो दो मल्टीप्लाई एच का भार कितना है वन, प्लस का साइन, फिर ऑक्सीजन का भार कितना है सोलह, तो कितना हो जाएगा ये दो प्लस सोलह इक्वल टू अट्ठारह ग्राम, ठीक है। तो हमने एच टू ओ का अणुभार निकाल लिया, कितना आया अट्ठारह ग्राम आया है। इतना समझ में आया? तो ये वैल्यू लगा दो, इसमें अभी आंसर आ जाएगा। तो देखेंगे एच टू ओ के मोलों की संख्या बेटा, ठीक है, एच टू ओ के मोलों की संख्या, तो देखो कैसे निकालेंगे हम। भार कितना है 9 ग्राम और इसका अणुभार कितना है बेटा 18, कैंसिल आउट कर दो तो कितना आ जाएगा नौ दूनी अट्ठारह, तो आ जाएगा one upon two mole, one upon two mole या ज़ीरो पॉइंट फाइव मोल, ठीक है। तो जो 9 ग्राम एच टू ओ है इसमें कितने मोल होंगे, पॉइंट फाइव मोल या एक बटा दो मोल होंगे, ठीक है, समझ में आ गया।
और देखो सेकंड मेथड, देखो ये तो सूत्र से हो गया सेकंड मेथड। अगर आपको सूत्र याद नहीं रहता है तो आप क्या काम करेंगे, तो देखो आप जानते हो बेटा, अगर कहीं पर भी, जैसे कि मान लीजिए कहीं लिखा हुआ है H2O, तो H2O किसे रिप्रेजेंट करता है? H2O का मतलब होता है, H2O का मतलब क्या होता है? H2O का मतलब होता है कि इसमें एक मोल, अगर H2O का ये इस, इसका मतलब क्या है बेटा, एक मोल, एक मोल, ठीक है। और यहाँ पे एक, एक मोल का द्रव्यमान, द्रव्यमान, द्रव्यमान कह लो, ठीक है, आणविक द्रव्यमान, आणविक द्रव्यमान, या, या इसको हम बोलते हैं परमाणु द्रव्यमान या परमाणु भार, परमाणु अणुभार, अणुभार किसमें, ग्राम में, ठीक है। मतलब H2O का लिखा हुआ है तो वो दो चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है, एक मोल को, ठीक है, एक मोल में कितने अणु होते हैं, six point zero two two गुणे दस का तेईस, ठीक है। एक मोल को भी रिप्रेजेंट करता है H2O और आणविक द्रव्यमान को भी रिप्रेजेंट करता है, अर्थात एक मोल बराबर आणविक द्रव्यमान होगा, ठीक है। तो आणविक द्रव्यमान या अणुभार कितना है, इसका अणुभार है अट्ठारह, ठीक है। तो कहने मतलब ये है अट्ठारह ग्राम में बेटा एक मोल होगा, ठीक है। क्योंकि 18 ग्राम में H2O के मोलों की संख्या, H2O के कितने हैं बेटा, एक मोल हैं, एक मोल हैं, ठीक है। इसलिए 9 ग्राम, ठीक है बेटा, 9 ग्राम में H2O की मोल संख्या कितना हो जाएगी, 9 बटा आधा कर दिया तो एक बटा दो मोल। तो ये आंसर आ गया। सेकंड मेथड समझ में आया आप लोगों के लिए, ठीक है। चलो अब बात करते हैं कि सर सर सेकंड का इसका सोल्यूशन बता दो कैसे होना है। तो देखो सेकंड का, तो सबसे पहले हम क्या काम करेंगे बेटा, इसका अणुभार ही ज्ञात कर लेंगे, ठीक है। तो देखो CO2 का अणुभार कैसे निकालें हम, CO2 का अणुभार, CO2 का अणुभार कैसे निकालेंगे बेटा, देखो कार्बन का होता है 12 प्लस दो गुणे ऑक्सीजन कितना होता है, ऑक्सीजन का होता है 16, ठीक है। तो 12 प्लस 32 कितना हो गया, 40, इसका अणुभार आ गया, ठीक है। 40 नहीं आया, गलत हो गया, 44 हो गया बेटा। देखो दो दो चार और तीन चार, चवालीस इसका अणुभार आ गया, वो भी ग्राम में, ठीक है। तो CO2 का अणुभार कितना आ गया, 44 ग्राम आ गया। अब हमें निकालना है 32 ग्राम CO2 में मोलों की संख्या, ठीक है। तो सीधा सा फॉर्मूला लगा देंगे, मोलों की संख्या, मोलों की संख्या बराबर क्या होता है बेटा, पदार्थ का जो दिया है भार बटे इसी का अणुभार, ठीक है। तो भार कितना दे रखा है, भार दे रखा है बेटा, यहाँ पर देखेंगे 132, तो 132 बटे चवालीस, ठीक है, काट दो, दो दो आ जाएगा, दो से काटेंगे और दो छंग बारह हुआ करते हैं अपनी तरफ और दो छंग बारह हुआ करते हैं, ठीक है बेटा। देखो फिर दो ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह छंग छियासठ, दो तीन छः, तो कुल मिलाकर के तीन मोल होंगे बेटा। कितने मोल होंगे? तीन मोल होंगे। समझ में आ रहा है आप लोगों के लिए? तो ये आपका फर्स्ट मेथड है, ठीक है। सेकंड मेथड से हम किसको निकाल सकते हैं? अगर हमें सूत्र वूत्र याद ना रहे पेपर में तो इसी क्वेश्चन को हम बिना सूत्र की हेल्प से कैसे करें? चलो बिना सूत्र की हेल्प से करके देखते हैं इसी क्वेश्चन को बेटा, ठीक है। देखो सुनो, सेकंड, सेकंड मेथड देखो इसी का, सेकंड मेथड बिना सूत्र के। देखो बेटा आपको पता है यहाँ पे लिखा है 132 ग्राम, 132 ग्राम CO2, ठीक है। अब आपको पता है सिर्फ CO2 क्या रिप्रेजेंट करता है? सिर्फ CO2, सिर्फ CO2 represent करता है एक मोल के लिए, ठीक है। किसके रिप्रेजेंट है बेटा? एक मोल के लिए। और एक मोल में कितने कण होते हैं? Six point zero two two गुणा तेईस, ठीक है, एक मोल के लिए। और ये आणविक द्रव्यमान या अणुभार के लिए प्रदर्शित करता है। किसके लिए प्रदर्शित करता है? अणुभार के लिए प्रदर्शित करता है, वो भी ग्राम में, ठीक है। और अणुभार है कितना इसका? इसका है बेटा अणुभार देखो चवालीस ग्राम है। कितना है? चवालीस ग्राम। समझ में आया? मतलब चवालीस ग्राम में कितने मोल होंगे? एक मोल होंगे, ठीक है। देखो बेटा चूंकि चवालीस ग्राम में, चवालीस ग्राम में CO2 के मोलों की संख्या, मोलों की संख्या कितने होंगे बेटा बताओ? एक मोल होगा, ठीक है। लेकिन बताना है 132 में, ठीक है। अच्छा 144 में इतने होंगे, इसलिए बेटा एक मोल में कितने होंगे? एक ग्राम, एक ग्राम CO2 में मोल की संख्या कितनी हो जाएगी? एक बटा ये चीज कहाँ चली जाती है? नीचे, 144 मोल, ठीक है। इसलिए अब अगर हम 132 में निकालें, 132 ग्राम CO2 में मोल की संख्या कितनी हो जाएगी बेटा? एक सौ चवा, एक बटा, एक बटा चवालीस इंटू एक सौ बत्तीस मोल, ठीक है। कैंसिल आउट कर देंगे बेटा, तो देखो सीधे सीधे कितना आ जाएगा यहाँ पर? तीन आ जाएगा, क्योंकि ये कैलकुलेशन हम यहाँ कर चुके हैं, तो आ गया यहाँ पर तीन मोल। तो आप इस तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं बिना किसी फॉर्मूले के, ठीक है। तो बेटा ये तो मोलों की संख्या मैंने निकालने का तरीका बताया। तो हम देखते हैं कि नेक्स्ट स्टेप, ये क्वेश्चन आप नोट कर लीजिए बेटा, ठीक है। अब हम देखते हैं कि नेक्स्ट स्टेप के जो क्वेश्चन होंगे वो कैसे होंगे मोल वाले, ठीक है। तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये mole concept के, और ये कंपटीशन एग्जाम में हंड्रेड परसेंट यहाँ से पूछा जाता है। बिल्कुल इग्नोर ना करें बेटा इस वीडियो को, और कुछ भी अगर प्रॉब्लम हो, समझ में ना आए तो मुझसे कमेंट करके आप ज़रूर पूछिएगा और मैं उसके ऊपर आपको एक वीडियो बना करके प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो देखते हैं कि नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन कैसे होते हैं mole concept के।
तो इतना समझ में आ गया आप लोगों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा। नेक्स्ट टाइप का जो क्वेश्चन है वो है कि चलो जो अभी ए टाइप के क्वेश्चन कर लिए थे, चलो मानिए बी टाइप के क्वेश्चन, अभी हमने ए टाइप के बताए थे। ए टाइप के क्वेश्चन में मूलों की संख्या निकालनी थी, ठीक है। तो आप हेडिंग डालना ए, ए प्रकार के क्वेश्चन या ए लिखना, ए लिखना मूलों की संख्या ज्ञात करना, ठीक है। अब बेटा जब द्रव्यमान दिया हो, ठीक है, द्रव्यमान की गणना करना, मोल की संख्या दी हो, अभी हम मोलों की संख्या निकाल लेते हैं, हम ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जहां पे मोल दिए होंगे, द्रव्यमान की गणना करनी होगी, ठीक है। तो देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं, उनचासवां, उनचासवां नहीं बेटा, नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरे क्वेश्चन में लिखा है बेटा निम्नलिखित, निम्नलिखित, निम्नलिखित में द्रव्यमान की गणना कीजिए, द्रव्यमान की गणना कीजिए, ठीक है बेटा। अभी हमारे लिए द्रव्यमान दे रखा था, भार दे रखा था और हम मोलों की संख्या निकाल लेते थे, लेकिन अब क्या है, मोलों की संख्या दी होगी, अब हमें द्रव्यमान की गणना करनी है। जैसे पहला क्वेश्चन देखो बेटा, पहले क्वेश्चन में बेटा लिखा है टू मोल किसके हैं, टू मोल NaCl के हैं बेटा, इसमें बताना है इसका द्रव्यमान कितना होगा, ठीक है। अच्छा जी, सेकंड क्वेश्चन देखो बेटा, थर्ड सेकंड, सेकंड में है वन पॉइंट फोर मोल वाटर के हैं, एच टू ओ के हैं, और थर्ड है थ्री मोल ऑक्सीजन के हैं। तो इनका हमारे लिए भार बताना है कि भार क्या होगा, ठीक है। तो दो तरीके हैं भार निकालने का, एक तो सूत्र है और एक डायरेक्ट मेथड है, ठीक है बेटा। तो अब हम देखते हैं, चलो पहले हम डायरेक्ट मेथड से निकाल के देखें, सूत्र से बताओ। चलो पहले हम डायरेक्ट मेथड से ही देखते हैं, ठीक है। तो बेटा देखो डायरेक्ट मेथड से फर्स्ट तरीका देखो, फर्स्ट मेथड क्या है, दो मोल NaCl का हमारे लिए भार बताना है, ठीक है। तो हम जानते हैं बिना दैट एक मोल, एक मोल NaCl, एक मोल NaCl का जो अणुभार होता है या द्रव्यमान होता है वो कितना होता है बेटा देखो, और यहाँ ब्रैकेट में भार दिए होंगे, ऐसे करके दिए होंगे, मैं आपको बता देता हूँ। Na equal to तेईस होता है भार, ठीक है, और क्लोरीन का होता है पैंतीस दशमलव पाँच, और H का होता है एक, ऑक्सीजन का होता है सोलह, ये भार होते हैं, ठीक है। अब हमें अणुभार निकालना है यहाँ पर, तो एक मोल NaCl का अणुभार कितना होता है बेटा? देखो Na का होता है तेईस प्लस पैंतीस दशमलव पाँच, ऐड मार दो फटाफट, कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा फाइव, ये हो जाएगा एट, अट्ठावन दशमलव पाँच आ गया। ठीक है, अर्थात कहने का मतलब ये है बेटा अट्ठावन दशमलव पाँच ग्राम NaCl में एक मोल NaCl का होता है। ठीक है, चूंकि अट्ठावन दशमलव पाँच ग्राम, पाँच ग्राम NaCl में, ठीक है बेटा, अट्ठावन से पाँच ग्राम NaCl में कितने मोल होते हैं बेटा? एक मोल होता है। ठीक है, देखो अगर आपको समझ में नहीं आ रहा हो तो दूसरे सेकंड मेथड बताऊंगा, समझ में आ जाएगा। फिर वीडियो देख लो आप थोड़ा थोड़ा, हो सकता है समझ में आ जाए थोड़ी देर में। ठीक है, तो अगर देखो बेटा अट्ठावन दशमलव, ठीक है, ऐसे नहीं करना है इसको क्योंकि यहाँ तो हमें वो तो निकालना ही है बाहर। देखो बेटा एक मोल NaCl का अणुभार हो गया इतना, ठीक है, ये द्रव्यमान कह सकते हो। तो हमें बताना है यहाँ दो मोल में, तो यहाँ दो से मल्टीप्लाई कर दो, इसीलिए दो मोल, दो मोल NaCl का अणुभार या द्रव्यमान का द्रव्यमान कितना हो जाएगा बेटा? दो मल्टीप्लाई अट्ठावन दशमलव पाँच कर दो, पाँच दूनी दस हुआ करते हैं, हाथ लगा एक, आठ दूनी सोलह, एक सत्रह, ठीक है, और पाँच दूनी दस और एक ग्यारह, और पॉइंट लाओ एक के बाद, तो इतना ग्राम आ गया बेटा, समझ में आया? तो दो मोल NaCl का भार कितना होगा? एक सौ सत्रह ग्राम। ठीक है, सूत्र के हेल्प से देखें निकाल करके, सूत्र से देखते हैं, सेकंड मेथड से देखते हैं कि सूत्र क्या होगा इसके लिए। ठीक है बेटा, तो अभी हमने पढ़ा था कि ये सूत्र होता है, ठीक है, सूत्र क्या होता है बेटा? सूत्र अभी हमने पढ़ा था मोलों की संख्या बराबर भार बटे इसी का अणुभार, बताया था। ये क्या है बेटा? पदार्थ का भार बटे इसका अणुभार, यही तो पढ़ा था हमने। अब हमें अणुभार निकालना है, क्या निकालना है? पदार्थ का अणुभार निकालना है, ठीक है ना, पदार्थ का अणुभार ज्ञात करना है। ठीक है, तो अणुभार नहीं, पदार्थ का भार ज्ञात करना है। ठीक है, निम्नलिखित का द्रव्यमान ज्ञात कीजिए। तो द्रव्यमान का मतलब होता है बेटा भार। ठीक है, तो देखो क्या हो जाएगा फॉर्मूला? तो यहाँ पे भार इक्वल टू हो जाएगा, भार का मतलब क्या होता है बेटा? द्रव्यमान। भार इक्वल टू या द्रव्यमान इक्वल टू क्या हो जाएगा? N into M. N into M का मतलब क्या होता है बेटा? मोलों की संख्या, मोलों की संख्या इंटू अणुभार, इंटू अणुभार, ठीक है। तो देखेंगे, तो देखो द्रव्यमान हम निकाल रहे हैं, मोलों की संख्या कितनी है बेटा? दो। अणुभार कितना है इसका? इसका अणुभार कितना है? अट्ठावन दशमलव पाँच, ठीक है, अट्ठावन दशमलव पाँच मल्टीप्लाई कर लो कितना आएगा? एक सौ सत्तर आ जाएगा, जीरो। ये आंसर हो गया। समझ में आया बेटा? तो ये क्या है? एक मोल NaCl का ये क्या है? ये है भार, ठीक है। N A, NaCl का एक ये है अणुभार, सॉरी अणुभार है ये। एक मोल NaCl का ये है अणुभार, हमने अणु का भार निकाला है, ठीक है। और हम दो मोल का निकालेंगे तो उसको हम अणुभार नहीं, तो उसको हम कहेंगे द्रव्यमान या भार, ठीक है। दो मोल का हो जाएगा भार, तो दो मोल NaCl का क्या हो जाएगा? द्रव्यमान, द्रव्यमान कहेंगे या इसको हम कह सकते हैं भार, ठीक है। इतना हो जाएगा। समझ में आ गया होगा, मुझे पूरी पूरी उम्मीद है आप लोगों से, आप अच्छे बच्चे हो। चलो सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। तो सबसे पहले तो पता है आपको हमारे लिए अणुभार निकालने की ज़रूरत होती है, इतना मिटा दें, ठीक है। तो ये सूत्र याद रखो, द्रव्यमान बराबर या भार बराबर मोलों की संख्या इंटू अणुभार, ठीक है। इसी से हम सवाल को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और अब देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो ये हमें निकालना है एक दशमलव चार मोल एच टू ओ का कितना भार होगा या कितना द्रव्यमान होगा का हमें द्रव्यमान ज्ञात करना है या भार ज्ञात करना है, या क्या कहते हैं, भार कहते हैं उसको, ठीक है। तो यहाँ भार निकालने के लिए हम क्या काम करेंगे, हम सबसे पहले आपको पता है कि एच टू ओ किसको रिप्रेजेंट करता है, एच टू ओ रिप्रेजेंट करता है एक मोल के लिए या अपने द्रव्यमान के लिए, ठीक है, मतलब अणुभार के लिए। तो देखो यहाँ पर एक मोल, एक मोल एच टू ओ का द्रव्यमान, ठीक है, एक मोल एच टू ओ का अणुभार देखो बेटा, ठीक है, एक मोल एच टू ओ का अणुभार कितना होगा, अट्ठारह ग्राम। कितना होगा? अट्ठारह ग्राम। कैसे? देखो H2O का अणुभार कैसे निकालते हैं, दो मल्टीप्लाई वन प्लस सोलह, तो कितना आ जाएगा? अट्ठारह ग्राम। समझ में आया? तो एक मोल H2O का अणुभार कितना है? अट्ठारह ग्राम है। ठीक है, तो फिर एक दशमलव चार मोल H2O का भार, भार या द्रव्यमान कह सकते हो, द्रव्यमान कितना हो जाएगा बेटा? ये हो जाएगा एक दशमलव चार गुणे अट्ठारह। ठीक है, तो जब इसकी हम गुणा करते हैं तब ये आता है दो सौ बावन। ठीक है, दो सौ बावन, अब पॉइंट लगाएंगे एक के बाद, इतना आ जाएगा बेटा ग्राम। बात समझ में आ रही है बात? देखो मेरी बात को ध्यान समझना। देखो बेटा, जैसे कहीं लिखा हो H2O का आप भार, आप, आप H2O का भार निकालें, ठीक है, जो H2O का जो वजन होता है उसको हम कहते हैं अणुभार। क्या कहते हैं? अणुभार। ठीक है, क्यों कहते हैं? क्योंकि ये आणविक भार कहते हैं, क्योंकि ये क्या है, H2O एक अणु है, इसलिए अणुभार कहते हैं। लेकिन एक दशमलव चार H2O कहेंगे तो इसको हम कह देते हैं यहाँ पर भार कह देते हैं या द्रव्यमान सिर्फ कह देते हैं। इतना समझ में आया आप लोगों के लिए? ठीक है, अगर सूत्र से निकालें इसी तरीके को, इसी चीज़ को सूत्र से देखें बेटा सॉल्व करके, सेकंड मेथड देखो, सेकंड मेथड से, सेकंड मेथड क्या होता है, इसका निकालने का फॉर्मूला है, द्रव्यमान निकालने का फॉर्मूला है, द्रव्यमान या भार निकालने का सूत्र क्या है बेटा, अणुभार एन इंटू अणुभार, एन इंटू अणुभार। तो एन क्या है, एन की संख्या क्या है बेटा, एन की संख्या है एक दशमलव चार और अणुभार कितना है अट्ठारह, मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना आ जाएगा दो सौ बावन पॉइंट फाइव ग्राम। ठीक है, समझ में आ रहा है। इसी प्रकार जो थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन में देखेंगे बेटा हमें तीन मोल का निकालना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं एक मोल, एक मोल O2 का भार। ठीक है बेटा, भार भी कह सकते हैं। एक मोल O2 का भार कितना हो जाएगा, भार कह लो या अणुभार कह लो, ठीक है। एक मोल O2 का भार कितना हो जाएगा यहाँ पर, दो इंटू सोलह अर्थात बत्तीस हो जाएगा। ठीक है, इसीलिए जब एक मोल O2 का भार इतना हो जाएगा तो हमें कितने का निकालना है, तीन मोल का निकालना है बेटा। तो तीन मोल O2 का भार ठीक है, तो कितना हो जाएगा थ्री इंटू बत्तीस, तो दो तीन छः, तीन तीन नौ, छियानवे ग्राम हो जाएगा। समझ में आएगी बात आप लोगों के लिए? या इसको हम सूत्र से देखो बेटा, इसी चीज़ को सूत्र से, सूत्र से कैसे निकालेंगे बेटा? देखो भार बराबर, भार मतलब द्रव्यमान बराबर, द्रव्यमान बराबर क्या होता है, एन इंटू अणुभार, एन इंटू अणुभार। तो एन कितना है, एन है अपना तीन और अणु कितना है, अणुभार कितना है अट्ठारह, ठीक है, अट्ठारह कहाँ है यहाँ बत्तीस है ये तो, क्योंकि ऑक्सीजन का निकालना है ना बत्तीस, तो कितना आ जाएगा, हाँ बत्तीस, अच्छा तीन मोल हैं तो दो तीन छः, तीन तीन नौ, ठीक है, दो तीन छः, तीन तीन नौ, छियानवे ग्राम ही आ गया। तो मुझे उम्मीद है बिल्कुल क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। फिर समझेंगे, ध्यान समझेंगे बेटा। देखो हमारे लिए एक दशमलव चार मोल एच टू ओ का द्रव्यमान निकालना है, ठीक है। अगर हम एक मोल एच टू ओ का द्रव्यमान देखते हैं, द्रव्यमान कह लो या अणुभार कह लो, एक मोल एच टू ओ का हम द्रव्यमान देखते हैं तो अट्ठारह ग्राम होता है, ठीक है। तो एक दशमलव चार चार एच टू ओ का हम द्रव्यमान देखेंगे या भार देखेंगे कितना हो जाएगा, तो बेटा एक दशमलव चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। इसी प्रकार से हम इसे भी सॉल्व कर लेंगे। तो मुझे उम्मीद है ये वाले क्वेश्चन आपको बिल्कुल अच्छे समझ में आ गए होंगे। फार्मूला याद रखना है, यहाँ पर भार बराबर होता है एन इंटू अणुभार। क्या होता है बेटा, भार बराबर होता है एन इंटू अणुभार। चलो नेक्स्ट स्टेप के क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। तो देखते हैं नेक्स्ट स्टेप के क्वेश्चन। तो बेटा समझ में आ रहा होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। तो वीडियो देखते हैं कितना लंबा हो गया है, कहीं आप बेहोश हो जाओ पढ़ते पढ़ते। चलो नेक्स्ट स्टेप के क्वेश्चन भी सॉल्व कर लेंगे। छोटा सा क्वेश्चन एक और है, वो भी कर देते हैं, निपटा देते हैं। अब बेटा हम सीखेंगे कणों की संख्या ज्ञात करना या अणुओं की संख्या ज्ञात करना, ठीक है। तो देखो बेटा नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन कैसा है, बहुत सरल क्वेश्चन है मोलों वाले। निम्नलिखित में मोलों की संख्या ज्ञात कीजिए, निम्नलिखित में मोलों की संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में निम्नलिखित में मोलों की संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। निम्नलिखित में मोलों की संख्या ज्ञात कीजिए। पहला दिया हुआ है किसके मोल, किसके मोल, थ्री पॉइंट जीरो वन गुणे दस की घात तेईस अणु, इसे बताना है कितने मोल होंगे। और सेकंड दिया हुआ है बेटा सिक्स पॉइंट जीरो टू गुणे दस की घात तेईस इक्कीस एच टू ओ अणु में बताना है कितने मोल होंगे। और यहाँ पे बेटा क्या क्या है बेटा, सी ओ टू अणु है, बताना है इसमें कितने कितने मोल होंगे इसमें, ठीक है, सही है बेटा। देखो हम जानते हैं कि एक मोल एक मोल एक मोल CO2 में कितने कण होंगे? Six point zero two two गुणे दस की घात तेईस, ठीक है। तो हम जानते हैं बेटा six point zero two two गुणे दस की घात तेईस सी ओ टू अणु में अणु में मोलों की संख्या कितनी होगी बेटा बताओ? मोलों की संख्या इतने अणुओं में मोलों की संख्या कितनी होती है? एक होगी, ठीक है। कितनी होगी बेटा? एक मोल होगा, ठीक है। एक मोल बराबर क्या होगा? इतने सारे CO2 के अणु होंगे, ठीक है। तो इसीलिए बेटा 3.01 में निकालना है, इसका मतलब इसके आधा करना होगा, ठीक है। समझ में आ रही बात? तो आप इसको आधा कर दो, बट्टे दो कर दो, ठीक है। तो इसीलिए इसका आधा कितना हो जाएगा? 3.011 गुणे दस की घात तेईस सी ओ टू अणु में अणु में मोलों की संख्या कितनी हो जाएगी बेटा? इधर आधा किया तो इधर भी कर दो तो हाफ मोल आ जाएगा। कितना आ जाएगा? हाफ मोल, ठीक है। ये हो गया। मैं आपको सेकंड मेथड से कराता हूँ उसको, दूसरा तरीका देखो बेटा। सेकंड मेथड, सेकंड मेथड से बेटा एक सूत्र होता है, वो होता है small N equal to capital N upon N A, ठीक है। जहां स्मॉल एन क्या है? स्मॉल एन है बेटा मोलों की संख्या, मोलों की संख्या। कैपिटल एन क्या है बेटा? कैपिटल एन है अणुओं या परमाणुओं या आयनों की संख्या, ठीक है। अणु या परमाणु या आयनों, कुछ भी हो सकता है, या यौगिकों की संख्या की संख्या हुआ, ठीक है बेटा। और एन ए क्या है? एन ए है आवोगाद्रो नंबर six point zero two two गुणे दस की घात तेईस। चलो इस सूत्र से करके देखते हैं इसी चीज़ को। हमें क्या बताना है? सी ओ टू में मोलों की संख्या हमें बतानी है, ठीक है। तो देखेंगे बेटा क्वेश्चन का सोल्यूशन देखेंगे बेटा। सी ओ टू में मोलों की संख्या, मोलों की संख्या कैसे निकालेंगे बेटा? N equal to N upon N A, ठीक है। तो एन कितना है बेटा? एन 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 दे रखा है, ये दे रखा है इतने अणु में, ये दे रखा है ना, देखो ये एन की वैल्यू दे रखी है इतने अणुओं में, तो एन की वैल्यू कितनी है? Three point three point zero one गुणे दस की घात तेईस, ठीक है। और एन ए की वैल्यू कितनी होती है? इसकी वैल्यू होती है six point zero two two गुणे दस की घात तेईस। बेटा ये से ये कैंसिल हो गया, ठीक है बेटा। ये दूनी हुआ करते हैं तो एक बटा दो मोल, एक बटा दो मोल, समझ में आया? ठीक है बेटा। तो इस प्रकार से हम निकाल सकते हैं सूत्र की हेल्प से। मुझे पता है सूत्र आपको ज़्यादा अच्छा लगता होगा, ठीक है। तो सूत्र की हेल्प से ही करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है सेकंड जो क्वेश्चन है इसमें, चलो पहले बिना सूत्र के देखें करके, चलो पहले बिना सूत्र देखते हैं फिर सूत्र से दोबारा करके देखेंगे, ठीक है। तो हम जानते हैं, हम जानते हैं कि क्या जानते हैं बेटा हम लोग, हम जानते हैं कि सिक्स पॉइंट जीरो टू गुणे दस की घात तेईस एच टू ओ अणुओं में मोलों की संख्या कितनी होती है बेटा बताओ? मोलों की संख्या होती है एक, एक मोल होता है, एक मोल होता है बेटा। इतने अणुओं में, किसी भी चीज़ के इतने अणुओं में कितने मोल होता है? एक मोल होता है। तो इसीलिए हम लिख सकते हैं सिक्स पॉइंट जीरो टू गुणे दस की घात, देखो ये कहते हैं इक्कीस इंटू दस की घात इक्कीस और इंटू दस की घात कितना ले सकते हैं बेटा, घाते हैं यहाँ पे दो, ठीक है। एच टू ओ अणु में, एच टू ओ अणु में मोलों की संख्या, मोलों की संख्या बराबर कितना हो जाएगा, एक मोल तो ही रहेगा, ठीक है। बस निकालना कितने में, हमें इतने में निकालना है, तो इसलिए सिक्स पॉइंट जीरो टू गुणे दस की घात इक्कीस में जो मोलों की संख्या कितनी हो जाएगी बेटा, ये चीज़ इधर चली जाएगी तो one upon zero two mole, यह हो जाएगा दस की पावर माइनस टू मोल, ठीक है। शायद समझ में नहीं आया हो आपको, कोई बात नहीं, मैं आपको सेकंड मेथड से इसको करा देता हूँ, सेकंड सूत्र से, ठीक है बेटा। तो सेकंड मेथड क्या है, सेकंड मेथड में फॉर्मूला होता है n equal to N upon N, ठीक है। तो स्मॉल एन इक्वल टू, ठीक है, सूत्र से देखो बेटा, सूत्र से देखो इसी चीज़ को, हम जानते हैं small N equal to capital N upon N A, ठीक है। तो हमें स्मॉल एन फाइंड आउट करना है, तो कैपिटल एन की वैल्यू कितनी दे रखी है, सिक्स पॉइंट जीरो टू गुणे दस की घात इक्कीस, ये दे रखा है बेटा, ठीक है। और एन ए की वैल्यू कितनी होती है, जीरो पॉइंट सिक्स टू गुणे दस की घात तेईस, यही तो होता है बेटा। ये कैंसिल आउट हो गए, अब क्या बचा, दस की घात इक्कीस, ऊपर जा करके यहाँ हो जाएगा मल्टीप्लाई दस की पावर माइनस का तेईस, समझ में आ रहा है बेटा। तो एक जैसे होते हैं तो घट जाएंगे, दस की पावर, दस की पावर इक्कीस माइनस तेईस, तो कितना हो जाएगा, दस की पावर माइनस के दो मोल, ठीक है। मुझे उम्मीद है ये वाला आपको ज़्यादा अच्छा लगा होगा, लेकिन तरीके बेटा दोनों तरीके हैं, ठीक है। ये फॉर्मूले से है, वो बिना फॉर्मूले के, थोड़ा कॉमन सेंस से किया हुआ सवाल है। तो मुझे उम्मीद है आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। और क्वेश्चन अगर आए बताओ, हम्म बताओ बेटा, चलो और देख लो एक आध क्वेश्चन, तो देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन और देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, निम्नलिखित में परमाणुओं की संख्या ज्ञात कीजिए। निम्नलिखित में परमाणुओं की संख्या ज्ञात कीजिए। निम्नलिखित में परमाणुओं की संख्या ज्ञात कीजिए बेटा। क्वेश्चन लिखो, निम्नलिखित में परमाणु की संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो देखो पहला, zero point five mole, zero point five mole helium में बतानी है परमाणु की संख्या, और दूसरा क्वेश्चन है एक दशमलव पाँच मोल ओ टू में बताना है कितने परमाणु होंगे सी ओ टू में। ठीक है, तो मैं ये दो ही क्वेश्चन करा रहा हूँ, उसके बाद मैं क्या काम करूँगा बेटा नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगा, क्योंकि वीडियो हो जाएगा लंबा और आप परेशान हो जाओगे, मुझसे कहोगे बहुत बुरा पढ़ाते हैं। हाँ तो बेटा <laughs> इतने देखते हैं आज, तो देखते हैं इसको, देखते हैं बेटा इसमें हमें क्या बतानी है, परमाणुओं की संख्या बतानी है। यहाँ पे हमें capital N equal to find out करना है और यहाँ पे, यहाँ पे हमें कैपिटल एन इक्वल टू यहाँ फाइंड आउट करना है। तो हम जानते हैं we know that, we know that हम एक फार्मूला जानते हैं। फार्मूला क्या होता है बेटा, small N equal to capital N upon N A. ठीक है, तो यहाँ कैपिटल एन याद करना है, तो capital N equal to N into N A, समझ में आया? तो एन इक्वल टू एन की वैल्यू क्या है, zero point five mole into six point zero two two गुणे दस की घात तेईस। ठीक है, सॉल्व कर लो बेटा, तो पाँच दूनी दस हासिल लगा इकलौता, पाँच दूनी दस और हासिल लगा ग्यारह वाला, ये हो जाएगा। ठीक है, या ऐसा करो इसको वैल्यू को मतलब सिर्फ छः से मल्टीप्लाई कर दिया करो, बहुत लंबा सवाल हो जाता है बनना। तो छः से बेटा पाँच छः तीस, ठीक है, पॉइंट लगाओ एक के बाद, ठीक है, बोले दस की हाथ तेईस अणु, इतने अणु हो जाएंगे। समझ में आया? ठीक है बेटा, इसको देखो बेटा, इसमें भी हमें एन इक्वल टू ज्ञात करना है, तो एन इक्वल टू क्या हुआ, N into N A, N into N A. तो स्मॉल एन की वैल्यू कितनी है, एक दशमलव पाँच, एन ए की value six point zero two two गुणे दस की घात तेईस। ठीक है बेटा, तो देखो इसको, इसकी गुणा करते हैं इससे, ठीक है, तो छः से ही कर लो, कहाँ इतना लंबा करोगे यार। तो पाँच छः तीस हासिल लगे तीन और छः कम छः, छः तीन नौ, ठीक है, नब्बे और पॉइंट इंटू दस की घात तेईस अणु, ये इतना आंसर हो जाएगा इसमें। ठीक है, अच्छा सेकंड मेथड से देखो, मैं एक करा देता हूँ, बाकी तो अपने आप कर लेना दूसरा वाला। ठीक है, सेकंड मेथड से देखो, अगर हम इसको बिना सूत्र के करना चाहें तो कैसे करेंगे इसको हम। सेकंड मेथड से देखो बेटा, हम जानते हैं वी नो that एक मोल, एक मोल हीलियम में, हीलियम, एक मोल हीलियम के परमाणुओं की संख्या कितनी होगी बेटा, एक मोल में परमाणुओं की संख्या six point zero two two गुणे दस की घात तेईस, ये होंगे बेटा। इसीलिए पॉइंट फाइव का मतलब होता है आधा, इसका मतलब होता है पॉइंट फाइव, या चाहो तो ऐसे लिख दो, इसलिए point five mole हीलियम में परमाणु की संख्या पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, सिक्स पॉइंट जीरो टू टू गुणे दस की घात तेईस की पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा, देखो बेटा मल्टीप्लाई करके वो लिखा हुआ है तो थ्री पॉइंट जीरो गुणे दस की घात तेईस अणु, ठीक है। तो ऐसे ही तुम इसको भी सॉल्व कर देख लेना सेकंड मेथड से। तो मुझे उम्मीद है बेटा ये आपको इस तरीके के सवाल बिल्कुल अच्छे से समझ में आ चुके हैं। तो नेक्स्ट टाइप के सवाल कल की वीडियो में कराएंगे, वरना आप बहुत बोर हो चुके होगे इतना पढ़ते पढ़ते, ठीक है। कल ये मोल के सारे सवाल करा देंगे जितने भी हैं अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो फिर मिलते हैं बेटा कल को नेक्स्ट वीडियो में। तब तक की नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बेटा।